मेरे प्यारे चात्रवा, आज़े क्रशा के तृतिय वाशा है, हिंदी क्रशा में आप सबको स्वागते हैं। बचो, पिछली क्रशा में हम हरा गोड़ा, बीरबल और अत्पर के एक सुन्दर चतुराई पर प्रतिविम्मित किया हुआ पाठ के बारे में चर्चा किये हैं। इस पाठ के माध्यम से हम जान सकते हैं कि बीरबल एक चाना अक्षर मंत्री है, यहां हम जान चुके हैं। इसके प्रश्णों तर्वे पिछली क्रशा में हम चर्चा किये हैं। आज की क्रशा में हम इसके व्याकरण अम्ष कहते हैं वह तता अगला पार्ट के बारे में चर्चा करने वाले हैं। कहावदे या लोगोगतियां। जीवन के कई अनुवतत्य प्रकट करने वाले स्वतंत्र वाक्यांस को कहावद या लोगोगति कहते हैं। जीवन के कई अनुवतत्य को प्रकट करने वाले स्वतंत्र वाक्यांस को कहावद या लोगोगति कहलाते हैं। कहावद कुछ कहावद हैं। के बारे में अध्येन करना है तो जिसे कहावत है और उसके अर्थ है एक अनाल सो भी मांग इस कहावत का अर्थ है जैसे आप अपको मालुम है बहुत सारे जो कर्णड के जो कावत और बारे में आपको मालुम है। उन इसे लेकी सवति ठाव के पहरे में जानना है तो एक है, एक अनारD अस विमाह सो विमाए चीज कम मांग दिए करने से विमारी दूर हो जाते हैं लेकिन वहाँ उपलब्ती चीज एके है लेकिन विमारों किसंगे सोग है एक अनार है लेकिन विमारों किसंगे सोग है इसका अर्थ है चीज कर्ण मांग अधिक ऐसा अर्थ है जेसी करने वेसी बरने माणी तुम्न माना या वैसे जेसी करने वेसी बरने कारी के हिसाफ से पल म तीसरा वन है एक और एक ग्यारहा एक और एक ग्यारहा एक और एक आपको यहाँ भी एक एक ग्यारहा ऐसा नहीं कह सकते हैं एक एक प्लस एक दो है एक और एक ग्यारहा कहते हैं एक ता में शांती होते हैं अजजल गगरी चलकता जाए ज्यान कम होने पर भी दिकावा करना बहुत कम ज्यान माले है फिर भी अपने हैश्यत दिकाना लोग में बहुत होश्याम हो ऐसा दिकाना यही है इसका अर्थ है यहां है कहावते है कहावते है कुछ कहावते है और साथ-साथ उसका अर्थ बेवे है अब हम कुछ मोहरों के अर्थ बे जानेगे मोहरों एक शब्त बेक कुछ कहना है तो उसे क्या करते है एक विशिष्ट शब्त प्रयोग से करते है उसे देखिए का मोगी खाना का मतलब कि नहीं है मूगी खाना मतलब बूरी तरह रहते हैं उनको कहते हैं उनको कहते वक्त मुग की खाना रजर इसको मुझसे मूह की खाना पड़ा यानि मूरी तरह से हारना पड़ा उल्लू बनाना उल्लू बनाना एक और महौरे का महौरे है तो उसका आथ है मूर्ग बनाना बीरबल अकबर को उल्लू बना दिया नहीं तो अकबर बीरबल को उल्लू बनाना चागाता मूर्ग बनाना चागाता जान में पसाना जान में पसाना इसका आर्थ है वश में करना जान में पसाना इसका आर्थ है वश में करना अगला है अकल का दुश्मन बुद्धी ही नहीं तो मूर्ग कहलाते है है मूर के कहलाते है कुछ अन्य उदारणों के बारे में देखना है तो कमर कसना कमर कसना very important जो मोवरे है उसका अर्थ है तैयार होना ताम अडाना ताम अडाने का जो अर्थ है रुकावट डालना किस्मते को ना बाग्य चंकना बांडा पोड़ना मतलब थोल पोलना मतलब रहस्य बाहर आना इस तरह है मोवरे कता कावटों के बारे में अब हम अज्यन के है आपको इसमें डौट्स नहीं है ऐसा में मानता हूँ हम आगे बढ़ेगे क्योंकि अगला हमारा जो पाट है बहुत आसान पाड़ों में एक कहलाते है वहा है जीवन दात्री वर्षा है देखेंगे जीवन के लिए पानी अनिवान यह है वर्षा वर्षा आपको मानू है वर्षा किसे कहते है रे बारिश बारिश का क्यों अवश्रता है एक तो यहाँ कुवे तलब में पानी जादा होने में हमें सहाइता करते हैं दूसरा इसका महतोप्रुन लावर यहाँ है कि केती में इसका उप्योग किया जाता है किसा इस बारिश पर ही अवलब मित होकर जमीन में कुछ उगाते हैं वहाँ हंडेड में से लगब नब्बे प्रतीशत बारिश पर ही अवलब मित रहते हैं यदि इसको बारिश हाथ दे दिया तो बहुत मुश्किले उसे सामना करना परता है उनका जीवन दुक्कम ही बन जाते हैं वहाँ जो भी सपना पसलों के बारे में देखते हैं वहाँ अधा रह जाते हैं वहाँ जिस तरह से लाख उटाना चाहता था वहाँ नाकाम हो जाते हैं उनके लिए एक किया हुआ घर पे उनके लिए एक भोज बन जाते हैं इस तरह वर्षण नहीं हुए तो बहुत कश्ट उसे उटाना पड़ता है वर्षण नहीं हुआ तो नकेमल किसानों के लिए यहाँ हानिकारत है यहाँ प्रक्रती में रहने वाले सभी जीवजन्तों पज़ो पक्षियों के लिए भी यहाँ खष्ट मैं जुन्दिगी वगदना मड़ता है वहाँ नदी के पानी सूप जाने से बिना पानी से तडब तडब कर मर जाते हैं इस तरह कि किसानों के लिए जिस तरह आनिकारत यहाँ है उसी तरह प्रक्रती में रहने वाले सभी जीवजन्तों के लिए यहाँ बहुत समस्या के रोप में उबर कराते हैं बच्चों एक विज़ार आपको ज्यान देना है कि जिस तरह बारिस नहोंने से वर्षा नहोंने से हमारे लिए यह दुख पहुँचाते हैं तो वर्षा जहना हुआ तो भी हमारे लिए संकट का खषण आते हैं मुसीबतों को सामना करना पड़ता है जब जानस जब वर्षा हुए तो नदी अपने किनारे को तोड़कर बाते हैं इससे नदी के किनारे में बसे हुए है परिवा तता वहां की केत में जो केती में उपजाए हुए फर नहीं तो कुछ दाने यह हस भी क्या है खराब हो जाते हैं बहुत कष्ट में जिन्देगी जीना पड़ता है यहां वर्षा ज़्यादा हुआ प्राणा हानी होने की संभव नहीं तैबिये बहुत सारे प्राणी पशु पक्षी जीव जन्तु इस नदी में बहा जाते हैं यहां भी दुख का सो समय हैं वर्षा ज़्यादा हुआ तो भी लोगों के लिए कष्ट है वर्षा क्रम होए तो भी लोगों के लिए मुसीबत ही है इस तरह रेने वाले इस इस वर्षा के बारे में हम अदेन करने वाले हैं आकिर यहां वर्षा मनुशी की जीवन में इस तरह काम करते हैं किस तरह बारिश के रूप में यहाँ नदी की पानी बारिश के रूप में जमिर पर आकर दुबारा गिरते हैं यह सब यहाँ देखने माने हैं जीवन अधात्री वर्षा है एक सुन्दर पाठ है जीवन अधात्री वर्षा पाट चौदा जीवन अगात्री वर्षा जीवन अगात्री वर्षा यहां लेकर अद्बुत पाट है इस पाट के महात्यम से हां वर्षा के महात्व तता वर्षा जीवन के लिए कितना आवश्यक है इसके बारे में हम चट्रा करने वाले हैं पाठ चवदाहा जीवन दात्री वश्वा यहां एक संकलित पाठ है इस पाठ के माध्यम से चाट्र क्या सीख सकते हैं इसके बारे में जाना है तो पार इस बार से बच्चे यहां सीखते हैं ये चाप्तर पानी के उपियोग और लाव से परिचित होते हैं पानी किस तरह उपियोग करना है और इसका लाव क्या क्या है आजकल का जो प्रतिती है हर एक मून को भे बचाना है क्योंकि पीने की पानी की जो मात्र बहुत कम है समुद्ध जो पूरे जो भूमंडल में बहुत बड़ी मात्रा में जलब रदेश ही है और पूफरेश तोड़ा कम ही है तिर भी इन में से बहुत कम है यहां पीने योग्य पानी का जो श्रोत है यहाँ पीने योगे पानी का हमें एक समुझित जो विवस्ता में उपियोग करना है बचो यहाँ आपको अध्यन्त ध्यान देने की वाग है चात्र जिवर में जब आप पानी को बचाने का यहाँ आदत सीख लिए तो पानी की सही उपियोग करने का यहाँ आदत सीख लिए तो पानी जीवन के लिए कितना अवश्च के यहाँ सीख लिए तो आप पर जीवन सर्वस्रिष्ट बनने वाले है आप अपने जीवन में कभी भी पानी के साथ चेट चाट नहीं करने वाले है अब हम हाट के बारे में चर्चा करेंगे जीवन के लिए पानी अनिवार्य है मनुश्य जीने के लिए मनुश्य को जीवित रहने के लिए पानी अनिवार्य है एक दिन रह सकते हैं दो दिन रह सकते हैं लेकिन जादा सा जादा आप बिना पानी से रहे तो आप निस्टेजित हो जाते हो आप में शुक्ति नहीं रहते हैं शरीर के लगब सत्तर प्रसिस्वत जो हमारा जो बड़ी का जो आउप्ष है ना पानी मतलब पानी का उप्षर रहते है बहुत मतलब बहुत आवलंबित है मनुश्य इस पानी पर इसलिए जीमर के लिए पानी अनिवारे है पानी का श्रूत अनेख है पानी केवल एक श्रूत से नहीं है उसका श्रूत अनेख है मूल अने है उसका मूल पानी पानी का जो भूल अनेक रूशे हमें मिलते है अगर कहां कहां मिलते हैं पानी आप कह सकते हो सुर्थ हमारे जो अक्वागाड में मिलते हैं सर यहां शुरूत नहीं है देखें कि हम कहां कहां यहां पानी जो आपको उपलब है नदी में आपको मिलते है नाला में आपको मिलते है सागर आदी है कैसे कि पानी के शुरुत अनेख है उनमें से एक है नदी नाला, सागर, समुद्र, आदी है इन सब का कारण है वर्षा नदी में पानी बनने का कारण वर्षा है समुद्र में पानी रहने का कारण वर्षा है नाला में पानी अभी है इसका कारण वर्षा है समुद्र जील ताला और नदियों के समुद्र जील ताला और नदियों के पानी सूरज की गर्वे से बास्प्रवनकर उपर उड़ता है बास्पुवनकर उपर उड़ता है बास्पर मतला आवियागी आवियागी आपको दिखते नहीं नहीं आवियागी मेल गड़े होकता है समुद्र, जील, तारा, नदियों के पानी सूरत के गर्मी से बास कुवणकर शूरी की प्रकावाशमान किरण से यहां आपी आगे मेल गड़े वक्ताएं तदे बास कुवणकर उपर उड़ता है इस बास उसे बादल बनते हैं उपर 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 जाते है उपर जाने के बाद में वहाँ बादल के रूप में बदन जाते है यही कंड है बादल के रूप में उपर रहते है आसमान में देखे तो रेदी सीजर में आपको वहाँ क्लावड़ तो नीचे नीचे आते है आपको यहाँ आपन उनके पाने सूरज की गर्वी से बास्प बनकर उपर उड़ता है इसे पास उसे बादल बनते है यही बास्प बाद में बादल के रुप में रुप डारन करते है आपको मालू होगा यह यह मैं माता बचो आगे के बाद बुखे में देखना है तो अभी नदी ताला समुत्र की नीर बास्प बना सूरज की गर्मे से बास्प बनकर उपर उटा उपर उटा उपर उटा हुए यहां बास्प बादल के रूप में कर्वाट हो गया आपको यहां याद रेना है समुत्र के पानी नदी ताला समुत्र के पानी बास्प बनकर उपर उटे है उपर उटा हुए यहां पानी बादल रूप में बादल जब तंडी हवावों से तक्राते है यहां बादल पानी के बूद बनकर आते है आपको यहां याद रेना है पानी के बूद बनकर जाते है बूद का जो पानी पानी के रूप में जमील पर बरसते है यही दुवारा नदी जील ताला में जाकर मिलते है यह ही यह continuous process है ऐसे एक चर्क्र के जो प्रतीती आपको दें है यहाँ देखिये नदी समुद्र केक पाने यहाँ चीज यह समीर है बास बन कर ऊपर रुपते हैं पास बन कर ऊपर रुपते हैं बास का यहाँ पानी बादल बन जाते हैं उपर जाने के बादल बन जाते हैं बातल बनावा यहाँ पानी जब तंडी हवाओं से तक्राते हैं ग्यावाँ पानी के भूंद बन जाते हैं यहाँ पानी के भूंद बारिस होगा है नीचे केते हैं नीचे गिरा हुआ यहाँ सीधा आकर समंद्र बने जाते हैं यहाँ एक प्रोटेशन पॉलिसी है दीके नजी समंद्र जीर यहाँ यहाँ पानी के भूंद बर जाते हैं बारिस के रूप में नीचे आकर गिरते हैं बारिस के रूप में नीचे आकर गिरा हुआ यहाँ पानी दुबारा समुद्र में आकर मिलते हैं यहाँ एक नामें यहाँ उते ही रेते हैं गिरैसिक पॉक्तिस के रूप में यहाँ उते ही रेते हैं यह समाझ लिदे देखें नीचे नीचे success बादल रहने वाले इन में रहने वाले बास्त के कंड़ पानी के गूंद बन जाते हैं गूंद वाले बादल बारे बोलकर कर दर्टी पर किरते हैं दर्टी के आकर समस्तिते हैं यहाँ पानी के गूंद बनने के बाद में जब गूंद बनते हैं इसे कीच लेते हैं कौन यहाँ भूमी के जो कहना आतर सिर्षते गुरुद्वातर सिर्षते कीच लेते हैं नीचे आतर गिरते हैं कीच जाता है तब वर्षा के रुप में बरस जाते हैं वर्षा के रुप में बरस जाते हैं बरस जाते हैं मतलब बारिश के रुप में बरस जाते हैं इस प्रकार दर्थी से बादर, बादर से दर्थी तक का वाक्याखन या यात्रा बहुत रोचक है देखें या दर्थी से बादर, बादर से एक और बाद दर्थी आकर गिरा यहाँ एक रोचक कता के रुप में है इस तरह रेने वाले एक सुन्दर कता है देखिए आपको मालूम को आए ऐसा मैं मान का हूँ यहाँ आपने साइंस में देखे है वारिस के तो कहना इसके मोमेटम के बारे में नदी, समुद्र, चीज, तालक के पाने बास्त बंकर उपर उपते हैं बास्त का कर्ण बादल बंगाते हैं बादल जब डड़े होगा उसे नीचे गिरते हैं यही बारिस बारिस का पानी सीधा जाकर नदी, समुद्र, दर्ती पर गिरते हैं वहाँ नदी, समुद्र यहाँ जाकर मिलते हैं यही है यहाँ साइकल सिस्टम है देखिए यहाँ रोटेशन सिस्टम है इसी तरह चलते ही लेते हैं इसमें डवट्स नहीं ऐसा मैं मानता हूँ आपको यहां मालूम हुआ है ऐसा मैं मानता हूँ एक और बाद के देता हूँ समुद्र के इल्टालाब नदियों के पानी सुरज के गर्भी से वास्त बनकर उपर उठा है इस बाश्ममें बादल बनते हैं यहां बादल जब डंडिया उजा से ऩटाते हैं इसमें रहने मुल किसिक बादल है यहां है बारिश के ने का यहां मूल कत्वर है देखिए दर्ती से उपर वेया उपर से एक और बार नीचे आया यहां रोटेशन पर इस तरह रेने वाले जी बंदात्री वर्षा का पहले दो प्यारा के बारे में आज हम चुच्चा किये है आने वाले वाले चुच्चा में इसके आगे का बारे में चुच्चा करेंगे या कहते हुए आज की कुच्चा यहां ही समख कर देता हूँ दन्यवाद